श्रिवाक्त लंगल लगाने वालों को पुलिस सुरक्षा देने की मांग करी है जी हां पुर जम्मू में अमनात यात्रा शुरू हो चुकी है इसे में आतंग वादियों को चुन-चुन कर जम्मू कश्मीर की पुलिस मारेगी इसी अभ्यान के चाहत आबा जो लंगल लगा रहे हैं उन्हें सुरक्षा देने की मांग की गई है श्री अमनात जी यात्रा वेलफेर सोसाइटी के रास्टी महमंतिय राजू चंदेल ले आज बात करते हुए बताया कि अमनात यात्रा शुरू हो चुकी है ऐसे में यहां पर जो इत्ते भी लंगर चल रहे हैं महाँ पर हिंदुवादी लोगों को यहां पर पुलिस द्वारा सुरक्षा दी जाए और इसी उन्होंने पुलिस से मांग की है पहले तो मैं बता देना चाहता हूँ कि जम्मू कस्मीर के अंदर जो आतंकवाद है वो अंतिम सांसे गिन रहा है और एक-एक आतंकवादियों को चुन-चुन करके हमारी जम्मू कस्मीर पुलिस और आर्मी द्वारा मारे जा चुके हैं आतंकवादी आज आतंकवादी हतास हो चुके हैं कायर गदार पाकिस्तान हतास हो चुका है वो कही न कही यात्रा में हिन्दुवादी नेता को टार्गेट करने की फिराक में बैठे हैं तो मैंने केंद्रे ग्रह मंतरी को जाकर के दिली में चिठी लिखी पत्र दिया कि जल से जल भारत्य जन्ता पार्टी के जो हमारे कारे करता हैं पंसर पंच हैं और हिंदुवादी नेता हैं, उनकी सुरक्षा बढ़ा ही जाए. क्योंकि ये कायर आतंकवादी हमारे हिंदुवादी नेताओं को भाजबाय के नेताओं को पंसर पंचों को टार्गेट करने पे लगे हूँ क्योंकि चुनाओ जल्दी ही पंसर पंच का होने जा रहा है जम्मू कस्मीर में तो लिहाजा जादस जादस सिकोटी बढ़ाई जाए और जम्मू कस्मीर पुलिस और तंत्र को और अधिक मजबूत किया जाए क्योंकि यह आतंकवादी कहीं न कहीं छुपे बैठे हैं और यह यात्रा को नुकसान पोचाने की कोशिश में है और मैंने कहा है कि जादस जादस कम से कम 40 कंपनियां यह तैनात की जाए जम्मू कश्मीर के अंदर और आतंकवाद मैं फिर कहना चाहता हूं कि अंतिम सासे गिन रहा है आतंगवाद कोई अच्छा नहीं होता आतंगवाद आतंगवाद होता है और आतंगवाद का कोई दीन इमान कोई धरम नहीं होता तो आज हिंदु वादी नेताओं की सुरक्षा की अति आवश्यक्त है पंसर पंचों की आवश्यक्त है उनकी सुरक्षा बढ़ाने की और भाजबा नेताओं की सुरक्षा बढ़ाने की बहुत जरूरत है जम्मू कश्मीर में जैशी राम